अब बहुत मैचूर प्लिटिशन की तरह भी है भी करते हैं और हैं भी आप नितीश्जी के साथ सब ठीक हो गया जिस पेशन्स जिस धैर जिस लाज़ा पिच्छर की मैं बात कर रहा था हम लोग अभी एक बड़े लक्षे की और अग्रसर हो रहे हैं लक्ष प्रधानमंत्री जी ने जो हम लोग को 400 सी के जीतने का जो लक्षे दिया है उसकी और हम लोग अग्रसर हो रहे हैं ऐसे में भाई अगीन राजनीती का विध्यारती होने के नाते ये बात भी हम लोग को सिखाई जाती है कि राष्ट हित सबसे उपर होता है उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाईज नहीं होते है राष्ट हित के बाद गडबंधन का हित आता है गडबंधन के हित के बाद आपके दल के हित के बाद अगर कुछ बच जाए तो इंसान विक्तिकत हित की हितों की चिंता कर सकता है पर सबसे उपर राष्ट हित के लिए इस गड़बंधन का मजबूत रहना बहुत जरूरी है प्रधान मंत्री जी को गए तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाना है देश का तो उसमें बिहार की 40 सीटों का एक एक एहम योगदान है वो 40 सीटे हम लोग तभी जीत पाएंगे जब ये गड़बंधन इंटाक्ट रहेगा गडबंधन इंटाक्ट कैसे रहेगा जब हम सब अप हम लोग को प्रियरिटाइज करने की जरूरत है लक्षो को निर्धारित करने की जरूरत है ये देश के चुनाओं हो रहा है ये बिहार के विधान सबा के चुनाओं नहीं है उसमें फिर हम लोग अपनी बातों को रखेंगे सारी बातों को रखेंगे उसी मंच पर रहकर मेर बिहारी फर्स का मेरा विजन है उस विजन के साथ मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ उन तमाम बातों को बिहार के चुनाओं के वक्त हम लोग जरूर हम लोग सामने रखेंगे पर आज जब हम लोग लाज़र पिचर बिगर गोल्स की अगर हम लोग बात करना है उसमें आपसी म पहरों पर खड़ा हो करके बहुत आगे बढ़ सकता है ये सारे सवाल हाश्यू बचले गए बिल्कुल नहीं गए ये सारे सवाल पुना जब राज़र के चुना होंगे तमाम सवाल आएंगे और मैं मानता हूँ मैंने उस वह कुछ गलत नहीं का था मैं आज भी मैं उसी बा आप गुरु गोविन सिंग जी की वो धरती रही है भगवान महावीर की वो धरती रही है गौतम बुद की वो धरती रही है अयुद्या में भगवान राम के मंदर की हम लोग चर्चा करते हैं मेरी माता सीता की धरती वो रही है तो ये तमाम विशे हैं आरे भट वहां के है चानक के नीती, राजनीती में जिसका हम लोग सबसे ज़्यादा जिक्रे करते हैं वो उसी धरती से हैं तो ये तमाम हाँ पुशो कि और नीडलेस उसे मैं कई बार कह चुका हूँ मीडिया हाउसे में चले जाएए आपको टॉप पोस्ट पे आपको बिहारी मिलेंगे उन नीतियों को बनाना होगा और आज मेरा विश्वास बिहार पर या बिहार की सरकार पर आज क्यों बढ़ता है क्योंकि एक लंबे समय के बाद बिहार को डबल इंजन की सरकार में लिए बिहार का ये दुरभागे रहा है कि निरंतर विरोधावास की सरकारे रही और खुदी देखे भाई, जितने समय तक Center में UPA की सरकार थी तब बिहार में इंडिये की सरकार थी जब इंडिये की सरकार हां पर बनी तो महापे महागडवन्दन की सरकार बन गई विरोधा भास की सरकारे रहें तो केंदर की योजना है धरातलपा नहीं राज की योजना है परियोजनाओं को केंदर से सहमती नहीं तो यह विरोधा भास रहा एक बड़ा आप ही के कहे से एक सवाल पैदा होता है और आपके कहे को काटता भी है लंबे समय तक NDA के सरकार बिहार में ने तीज नुमार दो हजार पांच में आते हैं बिहार में और बीच के तीन-चार वर्ष्ण को हम छोड़ दें जो उन्होंने आर्जीडी के साथ गुजा रहा है बाकी तो यही डबल उन के सरकार चलती रहे दो हजार पांच में जब का जवाब जिक्र कर रहे हैं दो हजार पांच से लेकर दो हजार चौदा तक केंद्र में तो यूपीए की सरकार में तो उसके बाद बीच में जो हम लोगो डेर दो साल का हम लोगो पैच मिला सतरा से लेकर आपको लगता है कि यह डबल इंजन की सरकार का योगदान है एक टिकट आपने दिया है शामिय चौदरी को मैं अपने दश्रूदरी नितीश कुमार के बहुत ही खासम खास है नितीश कुमार के आजू बाजू जो लोग द उनकी बेटी हैं शामिय चौदरी और किशौर कुनाल पॉमर आईपीस आफिसर उनकी बहु भी हैं ये नितीश कुमार के खुश करने के लिए तब नहीं दिया है भाई मैं 21 सभी का पढ़ा लिखाई हूँ हूँ मैं जात्पा धर्म मजभ में विश्वास नहीं रखता है औ नहीं हमेशा इस बात को बोला है मेरे लिए और अब मेरे प्रधान मंतरी भी इस बात को बोलते हैं मेरे लिए कोई जाती है तो युवाओं की जाती है मेरे लिए कोई जाती है तो गरीबी एक अपने में एक जाती है मैं इन जातियों को मैं जोड़ना चाहता हूँ मैंने ब आभवी का जिक्र कर रहा हूं, मैं वीना जी का मैं जिक्र कर रहा हूं, आपको महिलाओं का, हम लोग नारी वंदन का भी हम लोग उने जिक्र कि आधिनियम हम लेकर आए, विमन रिजर्वेशन बिल जो की लंबे समय से वो था, मुझे खुशी है कि मैंने सीमित स्पेस में, ब जिसमें वीना जी है, आप इसमें देखें, युवाओं का रिप्रेजेंटेशन देखें, आप इसमें महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन देखें, आप इसमें सिक्षा का रिप्रेजेंटेशन देखें, ये जितने लड़कें हैं, राजेश हैं, ये अरुन भारती जी, मतल पढ़कर आए हैं, विदेश के डिग्री है, MBA की है, वे खुद को अपने पाउं पे established businessmen के तौर पर उन्होंने अपने आपको थाबित किया है, तो ऐसे में ये सब young talents हैं, educated लोग हैं, तो मैं इस team के साथ, मैं बिहार को मैं आगे लेकर जाना चाहता हूं, तो ये किसी को खुश करने लिए नहीं है, ये युवाओं का representation है, पढ़े लिखे युवाओं का representation है,